Hello friends, मैं हूं अजीज शेख। आप देख रहे हैं moviestalk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं the new mutants film के First Reaction Review के बारे में, जो फाइनली थिएटर्स में रिलीज हो गई है, लेकिन हमारे इंडिया के नहीं। बट जो भी हो, इस फिल्म के First Reaction Review क्या कहते हैं और क्या ये फिल्म अपने इतने टाइम से डिले होने के बाद देखने लायक है भी या नहीं, चलिए उस पर बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी, चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, फिल्मों के स्कोर से लेकर फिल्म के रिव्यू तक आपको यूट्यूब से लेकर बाकी दूसरी वेबसाइट्स पर पढ़ने तक के लिए मिल जाएगी कि एक्चुअल में ये फिल्म है कैसी। और हाँ, हमारे इंडिया के कुछ खास लोगों ने इस फिल्म को पायरेटेड डाउनलोड कर कर एक टेनेट की तरह देख भी लिया है, जिसके लिए मैं तो आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि थिएटर्स के ओपन होने का हमें वेट करना चाहिए, जो कि मेरे हिसाब से इस फिल्म पर भी लागू होना चाहिए। अब मेरा काम आपको समझाना था, जिससे पता है ज्यादा लोगों को फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन जिस किसी को भी पड़ रहा है वो लोग इस सिचुएशन को समझ सकते हैं। खैर, तो अब सबसे पहले फिल्म के स्कोर की बात करते हैं, जो I am D B पर इस फिल्म को मिले हैं दस में से पाँच पॉइंट एट की रेटिंग, जो कि अच्छा सिग्नल बिल्कुल भी नहीं दे रही। और इसके अलावा रोटेन टोमेटो पर भी आ जाए तो फिल्म के क्रिटिक स्कोर थर्टी वन परसेंट के है और ऑडियंस स्कोर फिफ्टी थ्री परसेंट के, यानी कि क्लियरली देखा जाए तो ये फिल्म इतने टाइम से लटके होने के बाद भी बिल्कुल वैसी ही है जैसा इस फिल्म के डायरेक्टर जॉर्ज बोन ने इस फिल्म को लेकर दावा किया था। जी हाँ, आप सभी को पता होगा कि इस फिल्म के पहले ट्रेलर के बाद फिल्म के राइटर डायरेक्टर जॉर्ज बोन ने यह कहा था कि फिल्म को बस डिले किया गया है डिज्नी और फॉक्स की डील के चलते, बट फिल्म में कोई भी रीशूट्स नहीं किए गए, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग फिल्म को बिल्कुल ठीक बनाया गया है। और अब जबकि फिल्म फाइनली रिलीज हो गई है तो इसे लेकर लोग और क्रिटिक्स भी अपनी राय बिल्कुल साफ साफ दे रहे हैं कि ये फिल्म रेटिंग के हिसाब से इतनी भी ज्यादा बुरी है नहीं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, क्रिटिक्स ने इस फिल्म को एक one time decent watch film कहा है, जिसे आप देखोगे और भूल भी जाओगे, क्योंकि जिस तरीके का कंटेंट को इस फिल्म में इंक्लूड किया गया है वो सुपर हीरो के अलावा हॉरर के एलिमेंट पर भी काफी ज्यादा फोकस करता है। हालांकि फिल्म आर रेटेड नहीं बल्कि पीजी थर्टीन है, जो कि हो सकता है कि फिल्म के डिज्नी के अंडर आने से इस रेटिंग को और फिल्म में कुछ सीन्स को काटकर चेंज कर दिया गया होगा। और इसके अलावा फिल्म को लेकर यह भी कहा गया था कि ये फिल्म नाइनटीन एटी सेवन में आई हुई नाइटमेयर ऑन एल्म स्ट्रीट के थर्ड पार्ट की एक अच्छी इंस्पिरेशन लेकर बनाई गई फिल्म है, जो कि क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग जी हाँ वैसी ही है। यानी इस फिल्म को देखते वक्त ये फिल्म आपको उसी ड्रीम वॉरियर फिल्म की याद दिलाती है, जो कुछ हद तक अच्छा लगता है, लेकिन क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग फिल्म के स्टार्ट के बीस मिनट आपको बोर करते हैं और उसके बाद जाकर फिल्म थोड़ी इंटरेस्टिंग होती है और थर्ड हाफ में आपको फिल्म अच्छी लगती है, यानी कि ओके सी फिल्म। लेकिन इन सब के बीच जो भी सिचुएशन हमें फिल्म में दिखाई गई है, लोगों को ऑलरेडी पता होता है कि आपको फिल्म में क्या दिखाया जा रहा है, क्योंकि ये एक सुपर हीरो फिल्म है। और सिर्फ यही इस फिल्म का बुरा पार्ट नहीं, बल्कि इस फिल्म के विलन को भी लेकर क्रिटिक्स ने ये कहा है कि फिल्म का विलन बहुत ही वीक लिया गया है, जिसके बारे में फिलहाल तो उन्होंने ज्यादा डिटेल नहीं दी है स्पॉइलर के चलते, जो कि मेरे हिसाब से हमें फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा। और फिल्म के वीएफएक्स, सस्पेंस, ड्रामा और एक्शन ठीक ठाक है, और जी हाँ, फिल्म में थोड़ी बहुत कॉमेडी भी है जो सिचुएशन के हिसाब से ठीक ठाक है। यानी देखा जाए तो क्रिटिक्स की नजरों में ये फिल्म, जैसे कि मैंने स्टार्ट में कहा, एक एवरेज सी फिल्म है जिसे आप एक बार तो देख ही सकते हो। तो I hope situation जल्द ही क्लियर होगी और हमें ये फिल्म हमारे इंडियन थिएटर में हिंदी में भी देखने मिलेगी। तो अब वेट करते हैं इस फ़िल्म के ऑफिशियल हमारे इंडिया में रिलीज़ होने का, जिसके बाद देखकर मैं आपको अपनी राय भी बताऊँगा कि ये फ़िल्म मुझे पर्सनली कैसी लगी। लेकिन अभी के लिए तो इस First Reaction Review से ही काम चलाना पड़ेगा कि ये फ़िल्म एक एवरेज सी फ़िल्म है। तो अब इस First Reaction Review को लेकर आपकी क्या राय है उस बारे में मुझे comment कर जरूर बताइएगा कि आप इस फ़िल्म के लिए एक्साइटेड है भी या नहीं। और इसी के साथ साथ अगर आपको मेरा काम जरा सा भी पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूँ अजीज शेख, आप देख रहे थे moviestalk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मैं मिलूंगा आपसे दूसरी किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।